हलो दोफ्तों टेक्निकल वीशो बटार में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वाटसङ्च्ट में यंजी प्रव्बम आ रही है तो उसको अपको सिर्फ अपना वाटसङ्चàs यहां पर पर अस्टेटर लगा के देखतें तो ऐसी प्रोब में यह दिखती है इसे setting का option खुल जाता है और यह आप call करते हो call में भी ऐसा ही setting का option आता है और आपके call नहीं मिल पाती है status आप नहीं लगा पाते हो तो उसको सही करने के लिए किस तरह सही करना है वो आप देख सकते हैं वीडियो को ध्यान से देखिए और बहुत यह असान तरी एक option मिलेगा app manager का app manager आप देख सकते हैं यहाँ पर यह सभी के phone में होता है यह app manager के app पे आप click करेंगे और नीचे की तरह आपको एक option मिलेगा permission manager यह permission का option आपके पास होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर permission में यहाँ पर सब चीज़े आपको camera दिख रहा है और बह आप click करेंगे camera पर click करेंगे सबसे पहले और नीचे की तरह पर score करेंगे तो WhatsApp का option मिल जाएगा और यहाँ पर देखो don't allow पर click हो रहा है इसको अलो पर click कर देंगे जैसे आप अलो पर click करेंगे और यहां से back हो जाएंगे ऐसे आपको फिर back होके दुबारा फिर वहीं पर आ जाने के बाद देखो यह भी don't allow रखा इसको भी अलो कर लेंगे तो simply बात यह है कि सभी को आपको permission दे देनी है एक एक करके आपके जो भी microphone हो गया आप फोन हो गया आपका जैसा फोन की यह लोग के phone के contact number का होता है call वगारा मिलती है इससे तो आपको इसको भी अलो कर देन होती है आपको सभी को अलो करना है फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप मैं एक-एक करके अलो कर रहा हूं सभी को ठीक है फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि आपकी WhatsApp की जो status की problem है वो भी कैसे हट जाएगी ठीक है ऐसे simply आपको करना है एक-एक करके जैसे कि मैं कर रहा एक बर मैं चेक कर लेता हूं WhatsApp पे जागे कि आपकी permission हो गई है या नहीं हो गई है अभी भी कुछ कोई permission रहे गई होगी तो यहां पर सो कर देगा आप देख सकते हैं यहां पर अभी भी प्रोड वीडियो को उप्सन मिल गया आपको देख सकते हैं इस पर क्लिक करेंगे और वाटसब पे जाएंगे और इसको भी अलो कर लेंगे तो यहां अब आप ना वाटसब लगा पा लिए तो दोस्तों आपको ऐसे ही आपको अपनी सैटिंग को ओन कर लेना है तो सिंपल एक इसका ओप्सन एक और है आपको सिंपल बासम आपको बता देता हूं ही मिल जाता है परमीशन का उप्षन इस परमीशन के उप्षन पर आपको किलिक करना है और यहां पर सारी वो सैटिंग यहां पर मिल जाती है इनको सभी को आपको परमीशन दे देनी है simply आपको कुछ भी नहीं करना है एक-एक को खोलना है और यहाँ पर allow मैंने पहले ही setting से कर दिया है तो यहाँ पर allow so कर रहा है तो सभी को ऐसे यहाँ से permission दे देनी है और आपकी जो भी WhatsApp की problem होगी status की या call करने की जो भी problem होगी तो सारी आपकी अट जाएंगे आपको सिर्फ इनको यहाँ पर आके allow कर देना है सभी setting सभी permission को आपको allow कर देना है तो दोस्तों यह आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like कर देना और चैनल को subscribe कर लेना और मैं आपको बताओं एक मैंने वीडियो बनाई हुए बहुत ही अच्छी वीडियो है फोन यह आपको restore हुआ है यह आपको contact number delete हो गया है तो वो वापस कैसे लाई तो मेरे चैनल पर जाके आप देख सकते हो आपकी सभी contact number वापस आ जाएंगे आप जरूर से उस वीडियो को देख लीचे बहुत बंदों के यालप हुई है यह आपकी यालप होती है तो चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें thank you मिलते हैं next वीडियो में